हेलो स्टूडेंट्स, आज हम ऐसे वायरस के बारे में जानेंगे जो कि बैक्टीरिया को खाते हैं और उनका नाम हम लेते हैं बैक्टीरियोफेजेस की तरह से या बैक्टीरियल ईटर्स उन्हें हम कहते हैं। तो बैक्टीरियोफेजेस की बात हम करने जा रहे हैं आज। बैक्टीरियोफेजेस क्या होते हैं? Bacteriophages are the viruses which are parasitic on bacteria. Bacteriophages वो वायरस होते हैं जो कि जीवाणुओं के ऊपर जीवित रहते हैं या जीवाणुओं को खाकर जीवित रहते हैं। तो इनका दूसरा नाम है बैक्टीरियल ईटर्स। इनकी खोज की गई थी फ्रेडरिक डब्ल्यू वॉर्ट के द्वारा और फेलिक्स डी हेरेली के द्वारा। वॉर्ट ने इन्हें 1915 में इंग्लैंड में देखा और 1917 में फ्रांस के जो हेरेली थे उन्होंने इन्हें डिस्कवर किया पहली बार, क्योंकि इनसे पहले बैक्टीरिया को हम जान चुके थे, वायरस के बारे में हम बात कर चुके थे, पर उनने वॉर्ट ने during their experiment he observed that some bacterial colonies disappeared by dissolving themselves as their cells either lysed or burst. Wort ने क्या देखा एक्सपेरिमेंट के दौरान, जब वो बैक्टीरिया के साथ एक्सपेरिमेंट कर रहे थे तो उन्होंने पाया कि धीरे-धीरे बैक्टीरिया की जो कॉलोनीज थी वो डिसअपियर हो रही थी, अपने आप को ही ख़त्म कर रही थी। तो उन्होंने देखा कि ये ख़त्म कैसे हो रही हैं, या तो वो बस्ट हो जाती थी बैक्टीरिया, फट जाती थी, या वो लाइसिस हो जाता था उसका, घुल जाती थी, पूरी तरह से ख़त्म हो जाती थी। तो important and the most important जो थी उनकी interesting observation he noticed was what that this lytic effect could be transferred from one colony to other colony. उन्होंने एक और इंपॉर्टेंट बात नोटिस की जो कि एक बहुत इंटरेस्टिंग फैक्ट उन्हें लगा कि ये एक साथ में वो तो बस्ट हो ही रही थी कॉलोनी, या एक बैक्टीरिया खुद बस्ट हो रहा था, लाइसिस हो रहा था, लेकिन वो साथ में अपने पड़ोसी बैक्टीरिया को भी एक तरह से कुछ ट्रांसफ़र कर रहा था लाइटिक इफेक्ट को, यानी घुलने की जो एक तरह की बीमारी उसमें खुद में थी एक बैक्टीरिया में, वो उसने दूसरे को ट्रांसफ़र कर दी। ही फिल्टर्ड लाइस्ड कॉलोनी। अब उसने उन्होंने क्या किया कि जो कॉलोनीज लाइसिस हो चुकी थी, अब विघटित हो चुकी थी, उसे उन्होंने छाना थ्रू बैक्टीरियल फिल्टर। उस वक्त तक बैक्टीरियल फिल्टर्स ही मौजूद थे। तो उन्होंने पाया कि जो फिल्ट्रेट आया, जो छनेत्र आया, उसमें भी लाइसिस की प्रॉपर्टी मौजूद थी। बट ऑन हीटिंग, लेकिन उस छनित्र को जब गर्म किया गया, the lytic property was destroyed. गर्म करने से उसकी प्रॉपर्टी, लाइटिक प्रॉपर्टी खत्म हो गई। तो ऑन दिस बेसिस And on the on the basis of these observations, Wort concluded that there was some filterable lytic agent which was infectious. उन्होंने वॉर्ट ने ये निष्कर्ष निकाला कि जो छनित्र है उसमें कोई ना कोई लाइटिक एजेंट है मौजूद जो कि इन्फेक्शन को कॉज करता है और दूसरी बैक्टीरिया को भी लाइस कर देता है या उसको भी विघटित कर देता है। इस विघटित करने वाले एजेंट को नाम हैरली ने दिया और उन्होंने इसे Bacteriophage के नाम से पुकारा, Bacteriophage वायरस, यानी ऐसा फेज, ऐसा वायरस जो कि बैक्टीरिया को खाता है। तो बैक्टीरियोफाज का मतलब क्या हो गया, लिटरल मीनिंग क्या हो गया, शाब्दिक अर्थ हो गया eater of bacteria. And this phenomenon is known as Wort de Herley phenomenon. कौन सा फिनोमिनन? जो लाइसिस हो रहा है कि ऐसा इन्फेक्शियस एजेंट मौजूद है बैक्टीरिया के अंदर जो एक बैक्टीरिया को तो लाइस करता ही है, उसको विघटित करता ही है, उसको बस्ट करता है, लेकिन उसके अंदर मौजूद इन्फेक्शियस जो फैक्टर है या एजेंट है वो दूसरे बैक्टीरिया को भी इन्फेक्ट करता है और छानने के उपरांत भी उसमें ये क्वालिटी मौजूद होती है, उसमें ये फिल्ट्रेट में लाइटिक प्रॉपर्टी होती है। तो इस चीज़ को उन्होंने वॉर्ट एंड हैरली फिनोमिना के नाम से जाना। तो अगर एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाए तो आप इसे एक्सप्लेन कर सकते हैं। अब बैक्टीरियोफेजेस जो होते हैं वो किस नेचर के ऑर्गेनिज्म होते हैं? They are obligate parasite. ये ऑब्लिगेट पैरासाइट्स होते हैं। ये जो पिक्चर आपको दिखा रखा है ये एक टिपिकल Bacteriophage का है, टी फोर जिसका नाम है, टी फोर Bacteriophage. ये एक प्रकार के कॉम्प्लेक्स वायरसेस में आते हैं। आपको हमने Bacteriophage की डेफिनेशन आपको बता दी, किस प्रकार से इसका पता लगा कि ये बैक्टीरियल ईटर्स हैं, वॉर्ट और हैरली का क्या कंट्रीब्यूशन है इनको लेकर के। अब हम बात करते हैं इनके नेचर की। तो bacteriophages are obligate parasites. Obligate का मतलब आपको पता है अविकल्पी परजीवी। ऑब्लिगेट पैरासाइट मतलब अविकल्पी परजीवी जिनके पास और कोई विकल्प ही नहीं है। And they are cosmopolitan in distribution. जब भी हम डिस्ट्रीब्यूशन की बात करते हैं तो या तो कॉस्मोपॉलिटन कहते हैं या फिर हम यूबिक्विटस कहते हैं। यूबिक्विटस जब बैक्टीरिया आपको पढ़ा रहे थे हमने ये टर्म आपको बताई थी कि ये हमेशा डिस्ट्रीब्यूशन में काम में आती है। या तो कोई ऑर्गेनिज्म कॉस्मोपॉलिटन यानी विश्वजनित हो सकता है, यानी विश्व में मौजूद हो सकता है, विश्वव्यापी हो सकता है, या फिर वो सर्वव्यापी हो सकता है। तो कॉस्मोपॉलिटन है, ये विश्वव्यापी है। They are not ubiquitous in nature because they are not present each and every expected site और every expected place in this universe.
So they are obligate parasites, they are cosmopolitan in distribution and occurring wherever bacteria are found. जहाँ जहाँ बैक्टीरिया मिलेंगे वहाँ वहाँ इनका संभावना है पाए जाने की। And mostly they are found in intestine of animals and human beings. जो आंत होती है, आंतें होती हैं जानवरों की और ह्यूमन बींग्स की, उनमें ये मोस्टली पाए जाते हैं। लेग्यूमिनस प्लांट्स की रूट नॉड्यूल में ये मिल सकते हैं, दूध में मिल सकते हैं, वेजिटेबल्स में, फ्रूट्स में, ह्यूमन एंड एनिमल वेस्ट में, खाद में, सीवेज वाटर में, सॉइल, ओशन, इन जगहों पर आप इनका डिस्ट्रीब्यूशन पाते हैं। अब कितने प्रकार की बैक्टीरियोफेजेस हो सकती हैं, इनको कैसे हम क्लासीफाई करेंगे? तो जिस होस्ट के ऊपर ये मौजूद होती हैं उनके साथ में इनका नाम जोड़ दिया जाता है। अगर बैक्टीरिया के ऊपर मौजूद है वायरस तो उसे हम Bacteriophage कहते हैं, अर्थात पैरासिटिक ऑन बैक्टीरिया। अगर एक्टिनोमाइसिटीज़ के ऊपर मौजूद है तो एक्टिनोफेज कहलाएँगे। ईस्ट के ऊपर है तो जाइमोफेज कहलाते हैं। ब्लू ग्रीन एल्गी पर है तो साइनोफेज कहलाते हैं। तो इनके होस्ट के मुताबिक इनका नाम तय कर दिया जाता है। जो मैक्स डेलब्रक थे 1938 में उन्होंने ही name bacteriophages infecting the bacterium Escherichia coli, E coli as T type. E coli में जो इसका Bacteriophage का इन्फेक्शन होता था, इसके आधार पर जो मैक्स थे उन्होंने इसे नाम देने शुरू करे and labelled them one to seventeen respectively. तो आप जब एग्जाम में या इसमें आप बुक्स में पढ़ते हैं T one, T two, T three, likewise T से लेकर के टी वन से लेकर सेवनटीन तक इसके स्ट्रेन्स मौजूद हैं। And out of these seventeen strains T two, T four and T six are E one phages and they have been studied in detail. जो टी टू है, टी फोर है, टी सिक्स है, ये ई वन फेजेस जो हैं, ई वन नंबर्स वाली, देखिए टू है वो सम संख्या है, फोर भी सम है और सिक्स भी सम है। तो सम संख्या वाली जो फेजेस हैं उनको बहुत अच्छे से स्टडी किया जा चुका है। आंद्रे लॉफ जो थे उन्होंने 53 में एक नई फेज़ को खोजा जिसमें कि लाइसोजेनिक प्रॉपर्टी थी और उसको नाम दिया गया लैम्डा फेज़। तो अगर एग्ज़ाम में आपसे पूछा जाता है कि लैम्डा फेज़ क्या होते हैं तो आप कह सकते हैं ये वो वायरसेस होते हैं या बैक्टीरियल ईटर्स होते हैं जिनमें कि लाइसोजेनिक प्रॉपर्टी होती है। लाइसोजेनी का मतलब होता है कि जो वायरस का जो डीएनए या आरएनए है, जब वो बैक्टीरिया के क्रोमोसोम के साथ में या क्रोमेटिन मटेरियल के साथ जुड़ जाता है तो उस फेज़ को या इस जुड़ जाने की प्रॉपर्टी को हम बोलते हैं lysogeny. The phages are divided into virulent मतलब उग्र, और टेम्परेट यानी शांत। तो जो विरुलेंट फेजेस हैं वो टी टू टी फोर हैं और टेम्परेट फेजेस हैं जैसे लैम्डा फेज।
टेम्परेट का मतलब है उसमें लाइसोजेनिक प्रॉपर्टी है, इसीलिए वो कैसी है, शांत है। और इंटरमीडिएट फ़ेज़ भी हो सकती है, जैसे एफ टू और एम ट्वेल्व। इनके होस्ट के साथ कैसे रिलेशन है उसके आधार पर इनको नाम दिए गए हैं। अब हम बात करते हैं कि किस प्रकार के दिखाई देते हैं Bacteriophage और इनकी क्या केमिकल कॉम्पोजिशन होती है। तो अगर आप इस चित्र को देख रहे हैं तो आप देखिए इसको, बड़ी स्पेसिफिक मॉर्फोलॉजी है इनकी, आकार की, टैडपोल की जैसे आकृति की ये हैं। ऊपर आपको डायमंड जैसा इसका हेड नज़र आ रहा है, नीचे एक टेल है, जो हेड है वो हेक्सागोनल है, किसी में आपको स्पेरिकल भी दिख सकता है, एंगुलर भी हो सकता है। मॉर्फोलॉजिकली अगर आप देखें तो Bacteriophages तीन प्रकार की होती हैं। आइकोसाहेड्रल, जिनका हेड जो होता है वो आइकोसाहेड्रल हो सकता है, टेल एब्सेंट हो सकती है। आइकोसाहेड्रल हेड हो सकता है, टेल प्रेजेंट हो सकती है, या फिलामेंटस हो सकता है। कुछ फेजेस में आपको कि जो हेड है वो ज़्यादा चौड़ा नज़र आएगा इसकी टेल के मुकाबले में। टेल छोटी भी हो सकती है, चार गुना लंबी भी हो सकती है हेड से, कॉन्ट्रैक्टाइल भी हो सकती है, नॉन कॉन्ट्रैक्टाइल भी, यानी अंदर लेने लायक उसमें प्रॉपर्टी हो सकती है, पूरी टेल अंदर चली जाए वायरस की या फिर नहीं भी जाए। जो even each phage particle consist of a nucleic acid core. हर एक वायरस में अंदर की तरफ देखिए आप, ये न्यूक्लिक एसिड वाला कोर होता है, इसके चारों ओर प्रोटीनेशियस कैप्सिड मौजूद होता है। कैप्सिड जो होता है न्यूक्लिक एसिड को न्यूक्लिएज एंजाइम के द्वारा बचाता है। न्यूक्लिएजेस जो होते हैं, जैसे रेस्ट्रिक्शन एंजाइम्स जो होते हैं, उनका काम होता है डीएनए आरएनए को विघटित कर देना, तो ये उससे बचाता है कैप्सिड जो होता है, और दूसरे हार्मफुल सब्सटेंसेस से भी इसको बचाता है। जो फेज कोर होती है इसके अंदर अगर आप देखें तो या तो डीएनए होगा या आरएनए होगा, और वो डीएनए आरएनए जैसे आपको वायरस में बताया सिंगल स्टैंडर्ड या डबल स्टैंडर्ड कैसे भी हो सकते हैं। अगर आप इसके अल्ट्रा स्ट्रक्चर को देखें तो जैसे आपको हमने बताया कि पहले भी बता चुके हैं, जो कैप्सिड होता है वो कैप्सोमियर्स का बना हुआ होता है। अब इसमें आप नीचे देखिए, ये कॉलर है, ऊपर आप देख रहे हैं इसमें हेड है, साथ में डीएनए मौजूद है, इसमें आरएनए भी हो सकता है, ये सिंगल स्टैंडर्ड या डबल स्टैंडर्ड हो सकता है। चारों ओर इसकी प्रोटीन शीट है।
या कैप्सिड है जिसे कि आप जानते हैं कि ये कैप्सोमियर का बना होता है। इसके नीचे देखिए नेक एंड कॉलर नज़र आ रहा है और इसका ये जो हॉलो कोर है इसके चारों ओर एक शीथ प्रेजेंट है और ये हेड से नीचे का पूरा हिस्सा टेल के नाम से जाना जाता है। जो सबसे नीचे टेल वाला हिस्सा है उसमें आप जा देख रहे हैं कि एंड प्लेट मौजूद है नीचे और टेल फाइबर्स हैं। ये टेल फाइबर्स जो होते हैं, ये टेल फाइबर इसको चिपकने में मदद करते हैं जब भी ये होस्ट पर आक्रमण करता है। तो ये इसका एक वायरस की अगर और वायरसेस अगर आप देखें तो ये जो बैक्टीरियोफेजेस हैं they are much more complex in symmetry and in morphology too. इस प्रकार से आप इसके स्ट्रक्चर को बता सकते हैं। अब ईच टेल फाइबर जो है इसमें 1500 एंगस्ट्रॉम लंबा हो सकता है। अब दो प्रकार के देखिए इसमें टेल फाइबर्स हो सकते हैं। कुछ टेल फाइबर्स जो होते हैं वो होते हैं जो कि चिपकने, अडहेयर करने के काम में आते हैं बैक्टीरियल सरफेस के, और साथ में लाइटिक एंजाइम को भी सिक्रीट करते हैं जो कि बैक्टीरियल लाइसिस में इसकी मदद करता है। कुछ सिंपल प्रकार के होते हैं। जो लाइफ साइकिल है इसकी, अब हमने इसकी मॉर्फोलॉजी को जान लिया, यानी आकारिकी और इसके केमिकल स्ट्रक्चर को हमने जाना। ये एक टिपिकल टी फोर फेज का स्ट्रक्चर आपको हमने बताया जो कि एक ई वन फेज है, ई कोलाई की फेज है। अब लाइफ साइकिल ऑफ Bacteriophage जो है उसके अंतर्गत आप पाएँगे, जैसे शुरू में आपको हमने बताया कि दो प्रकार की फेज पाई जाती है इनमें, लाइटिक और लाइसोजेनी। ये देखिए आप, जो इसकी लाइफ साइकिल होती है उसमें ये कुछ शब्द हैं जिनका आपको आशय पता होना ज़रूरी है, मीनिंग पता होना ज़रूरी है। विरुलेंट और लाइटिक फेज दोनों एक ही चीज़ है, जो कि destroy the bacterial cell after infection and replication of DNA and formation of new phage particles takes place, which are released after bursting of the host cell, and this process is known as lytic cycle. तो लाइटिक साइकिल क्या है? लयनकारी साइकिल। ये वो साइकिल है जिसमें कि बैक्टीरिया पर जब आक्रमण करता है वायरस तो उसके अंदर वो अपने जैसी बहुत सारे फेज पार्टिकल्स को बना लेता है, बहुत सारे वायरस को बनाता है और अंत में उसको बर्स्ट कर देता है और वो रिलीज हो जाते हैं उसमें से। इस साइकिल को जबकि बैक्टीरियल सेल बर्स्ट हो जाए, ख़त्म हो जाए और नए वायरस पार्टिकल्स बाहर निकल जाएं, इस साइकिल को हम बोलते हैं लाइटिक साइकिल। और जो फेज़ होती है बैक्टीरिया की या वायरस की, उसको हम बोलते हैं विरुलेंट फेज़। तो आप इसे याद रखिए, ये एक दूसरे के एक तरह से पर्यायवाची हैं। अगर विरुलेंट फेज़ है तो लाइटिक फेज़ ज़रूर मौजूद होगी।
अगर आप उसे कह रहे हैं कि लाइटिक फ़ेज़ है तो उसका मतलब उसमें वायरस जो है वो विरुलेंट अवस्था में है, उग्र अवस्था में है। तो लाइटिक साइकिल क्या होती है? जिसमें कि वायरस जो होता है वो अपनी जैसे इन्फेक्शन के बाद में बहुत सारी कॉपीज़ बनाता है। जब फेज पार्टिकल से बैक्टीरियल सेल भर जाती है, उसको बस्ट करके बाहर निकल आते हैं वो सब और दूसरी कोशिकाओं को इन्फेक्ट करते हैं। अनदर टाइप ऑफ़ फ़ेज़ जो होती है वो होती है ए विरुलेंट और टेम्परेट फ़ेज़। तो अगर आपसे पूछा जाता है टेम्परेट फ़ेज़ क्या होती है या ए विरुलेंट फ़ेज़ क्या होती है, जिसमें कि जो बैक्टीरियल सेल है उसकी लाइसिस नहीं होती, इसमें जो फेज डीएनए होता है या वायरस जो होता है वो अंदर चला जाता है बैक्टीरिया में और उसके बैक्टीरियल क्रोमोसोम के साथ में जुड़ जाता है, इंसर्ट हो जाता है उसके साथ, और फिर वो रेप्लिकेशन करता है। जैसे जैसे बैक्टीरिया रेप्लिकेट करेगा वैसे वैसे कई पीढ़ियों तक, कई जनरेशन तक वो वायरस भी उस बैक्टीरिया के साथ में मल्टीप्लाई होता रहेगा या रेप्लिकेट होता रहेगा। इसमें cell lysis does not take place. अभी तक इसमें सेल लाइसिस को हमने नहीं देखा, यानी उसमें बहुत सारे जैसे बैक्टीरिया डिवाइड होगा वैसे ही वायरस भी उसके साथ साथ डिवाइड होता चला जाएगा। तो ये उग्र अवस्था नहीं होती, इसको हम बोलते हैं लयजात अवस्था। लयनकारी नहीं है ये, लाइटिक नहीं है, ये लाइसोजेनी है। तो लयजात जो साइकिल होती है उसमें जो वायरस का डीएनए आरएनए होता है वो बैक्टीरिया क्रोमोसोम के साथ में जुड़ जाता है और जैसे जैसे बैक्टीरिया रेप्लिकेट करती है उसी तरह से हर बैक्टीरिया में वो रेप्लिकेशन के बाद या डिवीज़न के बाद में जैसे बैक्टीरिया का मल्टीप्लिकेशन होगा उसकी कई कॉपीज़ बनेंगी, डिवाइड होगा बैक्टीरिया, हर एक बैक्टीरिया के साथ में वो वायरस का टुकड़ा साथ में चला जाएगा। ये कंडीशन जो है, कुछ सर्टेन कंडीशन ऐसी आ जाती हैं जिसमें कि जो टेम्परेट फेज़ है या ए विरुलेंट जो फेज़ है, शांत जो अवस्था है, वो अचानक से लाइटिक उसमें एंटर कर जाती है, यानी लयनकारी अवस्था में। और जो उसका वायरस होता है जो कि बैक्टीरियल क्रोमोसोम के साथ जुड़ा हुआ होता है, वायरस का डीएनए या आरएनए, वो अलग हो जाता है और अलग होने के बाद में वो क्या करेगा, बहुत सारे अपनी जैसी कॉपीज़ हर बैक्टीरिया में बनाना शुरू कर देगा जिसमें वो मौजूद है, और फिर बहुत सारे अपने जैसे फेस पार्टिकल बना के बैक्टीरिया को बस्ट करके बाहर औरों को भी इन्फेक्ट करने के लिए तैयार हो जाएगा। अब इसको और हम डिटेल में पढ़ते हैं किस प्रकार से lytic life cycle of virulent phase होती है, वो एग्जीक्यूट होती है, किन स्टेप्स में वो आगे बढ़ती है। तो सबसे पहले जैसे ही वायरस बैक्टीरिया को अटैक करता है, उसमें उसकी पहला जो काम होता है वो होता है एड्जॉर्प्शन। जो एड्जॉर्प्शन का मतलब होता है अधिशोषण, ये एब्जॉर्प्शन नहीं है, अवशोषण नहीं है। एड्जॉर्प्शन यानी सतह से चिपक जाना एंड अटैचमेंट, और उसको पकड़ लेना, अटैच हो जाना पूरी तरह से।
जो फेज पार्टिकल्स होते हैं वो अपनी जिस भी बैक्टीरियल सेल को इन्फेक्ट करना चाहते हैं उस पर वो टेल फाइबर के द्वारा जुड़ जाते हैं, एड्जॉर्ब हो जाते हैं। और फिर उनकी, ये देखिए हर एक उसको नहीं करेगा, जो उसकी होस्ट रेंज में आएगा, जो फेज की, जो स्पेसिफिक उसका होस्ट होगा उसी के पास में वो वायरस जाके चिपकेगा। जो बैक्टीरिया जो होता है उसके पास कुछ रिसेप्टर साइट्स होती हैं, तो टेल फाइबर उन्हें आइडेंटिफाई करके वहाँ पर एड्जॉर्ब हो जाते हैं, अटैच हो जाते हैं। तो ये इसकी इनिशियल स्टेज होती है। ये this process may be reversible in initial stage, but once tail fibres get attach to host surface the process become irreversible. अगर हल्का सा वायरस उसको बस अटैच आके बैठा ही है, उसने अपने फाइबर्स अंदर नहीं डाले, टेल फाइबर्स, तब तक तो ये हो सकता है कि उसे आप हटा सकते हैं। एक बार अगर उसने अटैच हो गया वो होस्ट सरफेस से तो वो दोबारा से नहीं हट पाएगा, यानी वो जो प्रोसेस है वो इरिवर्सिबल है, यानी आगे पीछे नहीं चलेगा, वो बस एक बार आ गया तो आ गया। जो दूसरा इसका प्रोसेस होता है entry of phage genome into host cell. अब वो चिपक तो गया, अब उसके बाद वो उसमें अंदर जाना चाहेगा, तो वो क्या करता है, बैक्टीरियल साइटोप्लाज्म के थ्रू वो पेनिट्रेशन करता है सेल वॉल के। जैसे ही फेज उससे अटैच होता है तो वो अपने कोशिश करता है कि सेल वॉल के अंदर से वो उसमें कोशिका के साइटोप्लाज्म यानी बैक्टीरियल कोशिका के साइटोप्लाज्म में पहुँच जाए। जो टेल शीथ के होते हैं वो फेज को कॉन्ट्रैक्ट कर लेते हैं और tail core move into bacterial cell penetrating through its cell wall and cell membrane. ये देखिए आप इस पिक्चर को, यहाँ पर, यहाँ ये इसका एड्जॉर्प्शन हुआ है, अटैचमेंट हो गया, ये अटैच हो गया इससे, फिर एड्जॉर्ब हो गया। अब इसके बाद में ये इरिवर्सिबल है प्रोसेस। उसके बाद इसमें देखिए ये थोड़ा सा यहाँ इसके जो हॉलो कोर है उसमें से इसका डीएनए जो है वो बाहर की तरफ कोशिका के साइटोबैक्टीरियल कोशिका के साइटोप्लाज्म में ये पहुँच जाता है। जो protein coat of head and tail है and other structure remains outside the bacterial cell. Only nucleic acid of phage particle come externally environment और come with external environment of host cell. यानी जो इसके टेल फाइबर्स हैं और इसके कैप्सिड वगैरह ये तो बाहर रह जाते हैं और जो साइटोप्लाज्म का एनवायरनमेंट है उसमें सिर्फ डीएनए अंदर आता है। और यहाँ अंदर आने के बाद में सिंगल स्ट्रैंडेड डीएनए फेजेस अगर हैं तो वो एक कंप्लीट एक तरह से अपना पूरा का पूरा जो मटेरियल है वो इसके अंदर साइटोप्लाज्म में डाल देते हैं। Conversion of host cell to phage producing cell, अगला, अगला जो इसका प्रोसेस होता है, अटैच हो गई, उसके बाद ये इसमें अंदर इसने एंट्री ले ली होस्ट के अंदर। अब इसके बाद में फेज प्रोड्यूसिंग सेल में कैसे बदल जाता है एक बैक्टीरिया, फेज का मतलब virus. The process of production of phage particles जो है वो भी दो फेज में आप पढ़ सकते हैं, अर्ली फंक्शन और लेट फंक्शन। जो अर्ली फंक्शन होगा उसमें फेज डीएनए जो होता है वो बैक्टीरियल सेल को कंट्रोल करता है और synthesis of viral messenger RNA शुरू हो जाता है। देखिए मैसेंजर आरएनए जो होता है वही प्रोटीन को बनाता है और एक वायरस का पूरा पार्टिकल बनने के लिए, वायरियन को बनने के लिए प्रोटीन की आवश्यकता है। तो जैसे ही डीएनए अंदर कोशिका में घुसता है वहाँ जा कर के वो क्या करता है, बैक्टीरियल क्रोमोसोम को अपने कंट्रोल में ले लेता है और इस तरह से पूरी सेल को अपनी कंट्रोल में रखता है, नियंत्रण में ले लेता है। और उससे क्या शुरू हो जाता है, मैसेंजर आरएनए का बनना। जो उसका डीएनए है उस डीएनए से वो मैसेंजर आरएनए बनाता है, यानी कि वो अपनी स्क्रिप्ट को ट्रांसफ़र करता है मैसेंजर आरएनए की फॉर्म में। ये और डिटेल में आप सेकेंड ईयर में जब बायोटेक्नोलॉजी पढ़ेंगे तब आपको पढ़ाएँगे। तो क्या कर रही है फेज अंदर जाके कंट्रोल में लेने के बाद वायरल मैसेंजर आरएनए बनाना शुरू करती है। ये है अर्ली फंक्शन उसके। जब लेट फंक्शन स्टार्ट होता है तो उसमें प्रोटीन और न्यूक्लियोकैप्सिड्स जो होते हैं वो असेंबल हो जाते हैं, अर्थात प्रोटीन का कैप्सिड बन जाता है और न्यूक्लियो मटेरियल जो डीएनए है वो अपनी कॉपी बना करके एक पार्टिकल को बनाना शुरू कर देता है। Nucleases and DNA dependent RNA polymerases जो होते हैं वो अर्ली प्रोटीन्स होते हैं, जबकि स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स और एंजाइम्स जो होते हैं वो लेट प्रोटीन्स की श्रेणी में आते हैं। जैसे जैसे फेज डीएनए एंटर करता है बैक्टीरियल सेल में, it loses its DNA replication power. शुरुआत में क्या करता है, जैसे जैसे फेज डीएनए अंदर जाएगा तो इसके पास पावर नहीं रह जाती कि ये अपना रेप्लिकेशन कर सके। When the promoters for protein synthesis of virus particles are identified, RNA polymerases of bacterial cells transcribe phage DNA. यानी शुरू में जैसे ही अंदर घुसता है तो इसकी क्षमता नहीं होती, नया नया मेहमान है ये एक तरह से जो कि बैक्टीरिया में एंटर करता है तो अपनी डीएनए पावर को खो देता है। पर वहाँ पहुँचने के बाद धीरे धीरे ये पहचानता है आरएनए पॉलीमरेज को और फिर आरएनए पॉलीमरेज की मदद से ये मैसेंजर आरएनए बनाना शुरू करता है। Usually the viral messenger RNA जो होता है वो nuclease codes enzymes and the bacterial DNA divides into many small pieces. Hence, nucleotides from bacterial DNA become available for phage DNA synthesis. अर्थात कि viral messenger RNA nuclease transcribes और viral messenger RNA nucleus codes enzymes and the bacterial DNA जो होता है वो छोटे छोटे पीसेज में, टुकड़े में टूट जाता है और फिर इसके बाद में बहुत सारे फेज डीएनए सिंथेसिस स्टार्ट हो जाती है। RNA phages have different activities from DNA phages. RNA जो होते हैं वो डीएनए से थोड़ा डिफरेंट होते हैं क्योंकि host cell does not have enzymes for RNA replication. RNA replication के लिए होस्ट यानी बैक्टीरिया के पास कोई एंजाइम्स नहीं होते, इसलिए RNA phage has to code for enzymes needed for self replication. अब यहाँ पर पहले उसको आवश्यकता होती है फेज को कि वो ऐसे एंजाइम पहले बनाए जिससे कि उसका रेप्लिकेशन हो सके। Such phages use single stranded RNA as one positive strand which function as a messenger RNA. देखिए जो डीएनए फेजेस होते हैं वो तो डीएनए से तुरंत बना देते हैं मैसेंजर आरएनए, लेकिन यहाँ पर पहले अगर सिंगल स्ट्रैंडेड आरएनए है तो वो मैसेंजर आरएनए में कन्वर्ट होता है और फिर आरएनए पॉलीमरेज और अदर प्रोटीन्स को प्रोड्यूस करता है। RNA polymerase forms a negative RNA strand in which viral genome is used as template. जो वायरल का जीनोम है, क्योंकि वो सिंगल स्ट्रैंडेड वायरस है, तो सिंगल स्ट्रैंडेड उसका जो वायरस का जो स्ट्रैंड होता है वही टेम्पलेट की तरह इस्तेमाल हो जाता है और फिर उसकी कॉपीज बनती हैं। After that this negative strand function as a template during replication and forms numerous positive RNA strands which associate with protein sheath and new phage particles are produced. और इस प्रकार से डीएनए और आरएनए में अलग-अलग तरीके से डीएनए या आरएनए के स्ट्रैंड्स बन जाते हैं और फिर उसके साथ में प्रोटीन का शीथ बन जाता है चारों तरफ और नए वायरस पार्टिकल बन के और सीधे दूसरी कोशिकाओं को इन्फेक्ट करने के लिए रेडी हो जाते हैं। अब phage nucleic acid and proteins को अगर आप देखें तो इसका जो नेक्स्ट फेज है उसमें जो मैसेंजर आरएनए होता है वो ट्रांसलेट करता है अपनी कोडेड लैंग्वेज को प्रोटीन्स की फॉर्म में, और ये किस पर होती है? राइबोसोम्स पर प्रक्रिया होती है और बैक्टीरिया के पास राइबोसोम्स होते हैं। Transfer RNA and enzymes are used. Late RNA synthesis starts after semi conservative replication of phage nucleic acid. आपको मालूम है कि न्यूक्लिक एसिड का जो रेप्लिकेशन होता है, प्रतिकृतिकरण होता है, वो अर्ध संरक्षी प्रकार का होता है, अर्थात एक स्ट्रैंड जो होता है वो रिजर्व में रहता है या कंजर्व होता है और दूसरे से काम शुरू होता है रेप्लिकेशन का। जो लेट प्रोटीन्स और स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स होते हैं वो बनते हैं जिसकी मदद से maturation and release of newly form phage particles process आगे बढ़ता है। अब ये बन गया, हमारे पास काफ़ी सारे आरएनए डीएनए के टुकड़े बन चुके हैं, हमारे पास प्रोटीन मौजूद है। अब इनकी असेंबलिंग शुरू होती है। न्यूक्लिक एसिड और प्रोटीन जो होते हैं वो एक कंप्लीट फेज पार्टिकल की फॉर्म में आ जाते हैं और अब उसको हम प्रोसेस को बोलते हैं मैचुरेशन।
जो स्ट्रक्चरल प्रोटीन्स होते हैं they assemble to form phage head and tail separately, दोनों को अलग अलग करते हैं because head and tail remain separated. Nucleic acid enters into होट उसमें हेड में एंड आफ्टर कंडेंसेशन, जब वो कंडेंस हो जाता है उसके बाद में हेड, क्योंकि हेड तो छोटा सा होता है, जब बनने लगता है तो वो खुली हुई अवस्था में लंबा होता है, रेखीय होता है, तो अंदर घुसने के समय वो कंडेंस हो जाता है न्यूक्लिक एसिड, इधर डीएनए और RNA. Nucleic acid containing head joins with tail, tail fibre attaches to the tail plate, tail fibre tail plate से अटैच हो जाते हैं। इसके बाद में जब ये पूरे पार्टिकल्स उस कोशिका में बन जाते हैं, बनने के बाद में उसको लाइटिक कर देते हैं, यानी एंडोलाइसिन कहलाता है। Late proteins also include a lytic enzyme. तो अगर आपसे कोई पूछे या एग्जाम में आपसे पूछा जाए कि लाइटिक साइकिल कैसे हो जाती है, तो आप कह सकते हैं कि जो लेट प्रोटीन्स बनते हैं कोशिका में, बैक्टीरिया में, उनमें एक एंजाइम होता है जो कि एंडोलाइसिन कहलाता है, और इस एंडोलाइसिन की वजह से जो बैक्टीरियल सेल होती है वो बस्ट हो जाती है और बहुत सारे more than 200 phages particle, यानी कि जो फेज पार्टिकल्स या वायरस पार्टिकल्स होते हैं वो रिलीज हो जाते हैं हर कोशिका से। इस प्रकार से इसकी जो लाइफ साइकिल है एक Bacteriophage की वो चलती है। अगली क्लास में हम पढ़ेंगे लाइसोजेनिक साइकिल और टेम्प लाइटिक साइकिल।